जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका फौजी भाई का चैनल milan simple vlog पर। तो आज हम घूमने जा रहे हैं, देखो गाड़ी आ गया और सब गाड़ी पे चढ़ रहे हैं। तो चलो चलते हैं, कहाँ घूमने जा रहा हूँ चलो ब्लॉग में पता चल ही जाएगा कहाँ घूमने जा रहा हूँ। तो चलो चलते हैं, पूरे फैमिली लेके चल दिया घूमने के लिए। ये देखो गाड़ी रेडी है और अभी हम जा रहे हैं घूमने के लिए।
अभी हम शहर में जा रहे हैं मजे करने के लिए अभी। तो अभी गाड़ी चलेगी और भी मजा आएगा, मजा आने से खुशी भी आएगी।
कौन कौन जा रहा है?
और हमारे ड्राइवर ने बोला गैस मतलब गैस लोड करना है, मतलब इसमें ये जो गाड़ी है ये एक्चुअली ये गैस से चलता है, तो ये गैस सिलेंडर से इस गाड़ी में गैस सिलेंडर है उसमें लोड करना है। इसी के लिए गाड़ी बीच में हम लोग रुक गया तकरीबन 30 से 35 किलोमीटर चलने के बाद। और ये देखो लोड हो रहा है।
और यहाँ पे देखो एक, एक नर्सरी में आया हूँ और नर्सरी में देखो कितना सारे बतख है बड़े वाला, देखो। और ये है नर्सरी, कितना अच्छा नर्सरी देख लो। और भी बतख है उधर पक पक कर रहा है। यहाँ पे भी 3-4 बतख है देख लो। और ये कितना अच्छा प्लेस देख लो, ये पूरा नर्सरी का एरिया है। हमने यहाँ पे आया क्योंकि, क्योंकि नर्सरी के सामने ये हमारा ज़मीन खरीदा हुआ है। ये सिटी से 2-3 किलोमीटर दूर है और यहाँ पे बहुत बड़ा नर्सरी है। नर्सरी का मेन जो जगह है वहाँ पे हमारा ज़मीन खरीदा हुआ है। तो ज़मीन को देखने आया और अभी आने के बाद ये नर्सरी के अंदर घुसा तो ये देखा बतख वगैरह राजहंस।
यहाँ पे छोटे-छोटे कॉटेज बना रखे हैं, आप छुट्टी के दिन बच्चे लेके या फैमिली लेके आ सकते हैं, यहाँ पे पूरे दिन बिता सकते हैं। और यहाँ पे क्या है, कॉटेज के सामने तो एक मौसी है, सारे कॉटेज का एक मौसी है, उसके पास चाबी ताला है। लेकिन कॉटेज का सामने यहाँ पे मोबाइल नंबर वगैरह दे रखे हैं, उसके साथ आप उस मोबाइल नंबर से बात करके इस कॉटेज को आप बुकिंग कर सकते हो। और यहाँ पे एक कैफ़े वगैरह है, तो ये तो खुला है, हमेशा खुला ही है अभी।
और ये यहाँ पे कैफ़े है और यहाँ पे बी कॉटेज है, ये किराए पे भी मिलता है आपको। यहाँ पे चाय कॉफ़ी सब वगैरह मिलता है। कॉटेज है ये जो अंदर है, यहाँ पे किराए पे भी मिलता है। ये घेर के रख दिया, पिछले बार छुट्टी पे आके घेरा था।
हमने मिल के सब आया है घूमने के लिए, सब मिल के आया हूँ, घूम रहा हूँ।
और वहाँ से निकल के हम आ, हम अपने जगह जो Hazarduari है वहाँ जाने के लिए हम अभी फिर गाड़ी चल पड़े हैं। हम अभी Hazarduari के अंदर होने वाला है, ये आ गया और Hazarduari का एरिया में पहुँच गया।
सो फाइनली हम आ गए Hazarduari और यहाँ पे पहले खाना खाएंगे, उसके बाद जाएंगे। और खाने के लिए सेफ जगह में गाड़ी हमने पार्किंग किया और अभी जाएंगे होटल में खाना खाने। खाना खाने के बाद फिर चल देंगे Hazarduari. तो चलो चलते हैं।
और यहाँ पे जो घोड़ा का गाड़ी है ये आप किराया लेके पाँच सात आदमी मिल के आप चल सकते हो, नाना जगह में घूम सकते हो, इधर उधर, कहीं गार्डन में है, कहीं पे यहाँ पे है, वहाँ पे, मतलब हर जगह में घूम सकते हो। लेकिन इस पर किराया या बुकिंग, आप आओगे तो हंड्रेड परसेंट आपने पहले बुकिंग कर लेना। और फाइनली पहुँच गए हम होटल, और होटल में ऑर्डर दे दिया खाने के लिए और अभी खाना आ गया। और ये खाना खाने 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 के बाद हम चलेंगे सीधा उधर Hazarduari का गेट में और टिकट काटेंगे और अंदर जाएंगे। तो हमारा ड्राइवर ने हमें लेके आया यहाँ पे, जो ये है अच्छा खाना मिलता है, इसी के लिए वो ड्राइवर ने लेके आया था खुद। और हमने खाना खा के चल दिया। और ये है पहला गेट है, फर्स्ट गेट, इसके अंदर से आप जाने के बाद आपका सेकंड गेट आएगा। और यहाँ पे आ गया है ये सेकंड गेट। एक्चुअली ये मेन एंट्री गेट है। पहले इसके अंदर घुसने के लिए पैसा नहीं लगता था, सिर्फ आपका जो Hazarduari का रूम देख रहे हैं उसी के अंदर घुसने के लिए और उसका सामान वगैरह देखने के लिए जैसा पुराना जितना है उसका एंट्री फी लगता था। लेकिन आज का डेट में इस गेट के अंदर मतलब ये जो टिकट काउंटर है, टिकट काउंटर के बगल से जाने, उसके साइड में जाते आपको टिकट लगेगा। तो ये स्टूडेंट वगैरह आता है यहाँ पे, स्कूल से स्टूडेंट वगैरह भी यहाँ पे दर्शन करने आता है, तो इनसे हमें मुलाकात भी हुआ। और चलो हम टिकट काट लेते हैं। और हमने टिकट काटने के लिए टिकट लाइन में लग गया और ये है लिखा है टिकट ट्वेंटी फाइव रुपीज़। और फाइनली हमने नौ टिकट दस टिकट ले लिया और चल दिया सीधा Hazarduari की तरफ।
सो फाइनली हमने टिकट काट लिया। एक एक टिकट का कीमत पच्चीस रुपया, और पच्चीस रुपया का हमने जितना आदमी था एक एक का टिकट काट लिया और सीधा चल रहा है Hazarduari के अंदर। ये है Hazarduari और वो है अस्तबल।
और Hazarduari का निर्माण शुरू हुआ था अठारह सौ उनतीस में और ख़त्म हुआ था अठारह सौ अड़तीस में। और इसको बनाया था बांग्ला बिहार उड़ीसा के नवाब नाजिब हुमायूं जहाँ। और इसको बनाने के टाइम उस टाइम साढ़े अठारह लाख रुपया लग गया था। इसका ऊंचाई है अस्सी फुट और लंबाई है एक सौ तीस मीटर और चौड़ा है इकसठ मीटर।
तो हमने पीछे भी देख लिया और उसके अंदर गया था, पच्चीस पच्चीस रुपया टिकट करके गया था अंदर। अंदर पूरा देख लिया, लेकिन अंदर मोबाइल यानी फोटोग्राफी कोई अलाउड नहीं था। तो दिखाता हूँ आप लोगों को, ये एक्चुअली Hazarduari का मेन है। ये हमेशा ऐसे भीड़ रहता है इधर। ये देखिए, आपको एक एक पिलर दिख रहा है, एक एक पिलर तोड़ेगा तो मंजिल का मकान बन जाएगा। बहुत बड़े एरिया है। और ये है Hazarduari एक्चुअली।
और ये है मदीना मस्जिद, ये साल में एक ही बार खुलता है मुहर्रम के टाइम। और इसके बगल में एक तोप है, ये तोप 12-14 शताब्दी में बने गई, इसमें 16 फीट हाइट है और 14 किलो बारूद इसमें इस्तेमाल किया जाते थे। और इस समय इसमें इतना बड़ा धमाका होता था कि गर्भवती महिला टाइम से पहले बच्चा देते थे, इसी के लिए इसको बच्चे वाली तोप कहा जाता है।
और मेरे जो पीछे देख सकते हो यहाँ पे सैनिक अस्तबल या घोड़े वगैरह रखा जाता था। और ये साल में ओनली चौदह दिन के लिए खोला जाता है, यानी मुहर्रम के टाइम चौदह दिन खोला रहता है। उस टाइम टिकट वगैरह नहीं लगता है। इसको खोलने, इसको देखने के लिए कोई टिकट नहीं है। चौदह दिन टिकट वगैरह सब फ्री रहता है। आप लोग आ सकते हो अगर जिसको जिसको आना है। मैं इसका यहाँ का जो लोकेशन है, यहाँ का लोकेशन का जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इसका लोकेशन का, और आप लोग आ सकते हो। पहले तो हावड़ा में या सियालदह में आना है, वहाँ से बहरमपुर खागड़ा घाट में आना है। बहरमपुर खागड़ा घाट में फिर आप कोई भी गाड़ी ले लो, जो हमें Hazarduari जाना है तो Hazarduari में आप लोग आराम से आ सकते हो।
और ये है निजामत इमामबाड़ा, ये नवाब सिराजुद्दौला के द्वारा बनाया गया था। और ये है मदीना मस्जिद, नज़दीक से दिखा रहा हूँ चलो आप लोगों को मदीना मस्जिद। और ये है क्लॉक टावर, कॉर्नेल मैकलियोड द्वारा और सागर सागर मिस्त्री द्वारा डिज़ाइन किया गया था इसको। भारी वजन वाली घंटे से गिरा हुआ है ये। और एक्चुअली ये 1985 में बेहतर मतलब इसको अच्छा बनाने के लिए महल को भारतीय जो पुरातत्व संरक्षण होता है ना, उनको सौंप दिया गया इसको साफ़ सुथरा और ठीक अच्छा रखने के लिए। यहाँ पे आने के लिए सबसे बेस्ट है आप सियालदह से मुर्शिदाबाद स्टेशन में आइए डायरेक्ट, मतलब वेस्ट बंगाल में आने के बाद सियालदह में आइए और मुर्शिदाबाद रेलवे स्टेशन बस। और यहाँ पे आने के लिए सबसे बेस्ट है, आप जैसे सामान खरीदोगे, कोई छोटा मोटा सामान या कुछ भी खरीदना है तो बहुत समझदारी से खरीदिए, क्योंकि सामान का कीमत तो हर जगह में जैसे जहाँ जहाँ टूरिस्ट प्लेस है वहीं पे ज़्यादा कीमत इसका बोलता है, लेकिन आप उसको अपना दामदार करिए, उसके बाद सामान लीजिए। चाहे आप होटल में जाइए, चाहे आप टांगा मतलब जो घोड़ा वाला गाड़ी है उसमें भी चढ़िए, तो हर चीज़ का आप पहले कीमत तय के तय करिए, उसके बाद आप उसमें चलिए, क्योंकि बाद में कोई दिक्कत ना आए तो अच्छा है। और ये सारे दुकान आपको नदी के किनारे पे मिल जाएगा, नदी के ऊपर जो रोड जा रहा है उसके पीछे वाला हिस्सा में, तो वहाँ पे आपको सारा दुकान मिल जाएगा। आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे सामान मिल जाए जो मिल जाएगा जो घर के लिए है या अपना यूजेस के लिए, तो घर में रखने के लिए फूलदानी से लेके आपको आ, मतलब इतना वैरायटी सामान मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते हो। तो अच्छा है, आप ले जा सकते हो यहाँ से कोई एक सामान अपने निशानी के तौर पर अपना घर पे ले जा सकते हो।
हाँ, और एक बात है, अच्छा बात है कि आप होटल में रहिएगा तो यहाँ पे होटल से दामदार करिएगा पहले, तो अच्छा बात है। बाकी होटल का कोई कमी नहीं है, यहाँ पे का हज़ारों होटल मिल जाएगा आपको, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे घबराने का कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा जगह, आइए और घूमिए।
सो हमने नवाब सिराजुद्दौला का जो पैलेस था ये पूरा घूम के हम जा रहे हैं अभी और एक पार्क में। तो वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। अगर ये पैलेस का वीडियो और आज का ब्लॉग अगर अच्छा लगे आप लोगों को तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। जय हिंद, जय भारत।